Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास नाइन्थ के मोमेंट्स बुक से The last leaf जो कि O henry द्वारा लिखा गया है, इसको पढ़ेंगे और ये बहुत बेहतरीन स्टोरी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। ये जो कहानी है वो दो लड़कियों से स्टार्ट होता है जिनका नाम स्यू और जॉन्सी रहता है, जो कि एक छोटे से फ्लैट में एक साथ रहा करती थी। ये दोनों आर्टिस्ट थे और ये लोग एक पुराने से घर में तीसरी माले पे रहा करते थे। एक दिन क्या हुआ कि जॉन्सी बहुत ज्यादा बीमार हो गई और वो समय नवंबर का था। स्यू को निमोनिया हो गया था और वो हमेशा अपने बेड पे ही पड़ी रहती थी, वो इधर उधर मूव नहीं करती थी। वो हमेशा खिड़की से बाहर देखा करती थी और शिव उसकी दोस्त रहती है, वो बहुत ज्यादा जॉन्सी को लेके परेशान रहती है कि आखिर में इसको क्या हो गया है। और ये सारी चीज सोचने के बाद वो डॉक्टर को बुलाती है और डॉक्टर डेली आता है और शिव को बताता है कि जॉन्सी के कंडीशन में किसी प्रकार का कोई इम्प्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। जो डॉक्टर आता था वो कंफर्म कर दिया कि जॉन्सी के मन के अंदर जीने की इच्छा नहीं है और उसने ये भी कहा कि अगर इसके अंतर मन में जीने की इच्छा नहीं है तो कोई भी मेडिसिन इसको सही नहीं कर पाएगा। अगर इसको सही होना है तो इसको अंदर से ये चाहत बनानी होगी कि वो ठीक हो जाएगी और फाइनली बिना दवा के भी वो सही हो सकती है। ये बात सुनने के बाद शिव बहुत प्रयास करती है कि जॉन्सी के माइंडसेट को अलग-अलग चीजों से चेंज किया जाए। वो उससे क्लोथ्स के बारे में बात करती है, फैशन के बारे में बात करती है, लेकिन जॉन्सी किसी प्रकार का कोई रिस्पॉन्स शिव को नहीं देती है। वो वैसे ही अपने बेड पे पड़ी रहती है। क्योंकि हमने पहले ही देखा कि शिव और जॉन्सी दोनों आर्टिस्ट रहती हैं, तो शिव क्या करती है कि अपना ड्राइंग बोर्ड रूम में लेके आती है और पेंटिंग स्टार्ट कर देती है, ताकि क्या पता इस चीज को देख के जॉन्सी के मन में पेंटिंग का ख्याल आए और उसका माइंडसेट बदल जाए और वो ठीक हो जाए। अचानक से शिव ने सुना कि जॉन्सी कुछ बुदबुदा रही है। वो तुरंत बेड के पास दौड़ते हुए गई और उसने सुना कि जॉन्सी उल्टी गिनती गिन रही होती है और ये उल्टी गिनती खिड़की से बाहर देख के गिन रही होती है। वो कहती है ट्वेल्व, इलेवन, टेन, नाइन, इस तरीके से वो काउंट कर रही होती है और वो भी रुक रुक के। वो क्या देखती है कि एक ओल्ड आईवी क्रीपर जो कि दीवार पे लटका हुआ रहता है, उसके खिड़की के अपोजिट साइड में वो क्रीपर से पत्ते गिर रहे होते हैं और पत्ते गिरने का कारण ये रहता है कि उस समय बहुत तेज हवा चल रही होती है। देख के ये पता चलता है कि जॉन्सी जो रहती है बहुत डिप्रेस्ड रहती है। वो अपने मन के अंदर ये थॉट बना ली होती है कि जब उस आईवी क्रीपर का आखिरी पत्ता गिरेगा तो वो मर जाएगी। आगे हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से शिव उसको सूप वगैरह ऑफर करती है, लेकिन उसे भी वो डिनाई कर देती है। आगे देखेंगे कि शिव किस तरीके से जॉन्सी को प्यार दुलार कर रही होती है और उससे कहती है कि वो उसे मरने नहीं देगी। क्योंकि शिव खिड़की से पर्दे को हटा दी होती है क्योंकि उस समय उसको लाइट की आवश्यकता होती है, क्योंकि वो उस रूम में जॉन्सी का माइंडसेट चेंज करने के लिए पेंटिंग कर रही होती है। उसके मन के अंदर एक डिजायर होता है कि उस पेंटिंग को बेच के वो कुछ पैसा कमा लेगी। शिव बहुत विनती करती है जॉन्सी से कि तुम खिड़की से बाहर ना देखो, क्योंकि हम जानते हैं कि जब भी कोई व्यक्ति अगर डिप्रेस्ड होता है और एक ही चीज को बार-बार देखता रहता है या सोचता रहता है तो उसकी तबीयत और भी ज्यादा खराब हो जाती है। तो इस चीज को देखते हुए शिव ने जॉन्सी से रिक्वेस्ट किया कि तुम खिड़की से बाहर मत देखो। उसने जॉन्सी से कहा कि तुम मरोगी नहीं, शिव के लिए तुमको जिंदा रहना पड़ेगा शिव कहती है कि जॉन्सी तुम्हारे बिना मैं बहुत अकेली हो जाऊँगी। और इसी में जॉन्सी के मन में जो विचार चल रहा है, वो एकदम अलग है। वो शिव को नहीं सुन रही है। जॉन्सी एकदम श्योर हो चुकी है कि जैसे ही उस क्रीपर का लास्ट लीफ गिरेगा, उसी वक्त वो मर जाएगी। वो कहती है कि जैसे ही लास्ट लीफ गिरेगा क्रीपर का, वो हमेशा के लिए सो जाएगी। जॉन्सी की फ्रेंड जो शिव है, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहती है अपने उस दोस्त के कंडीशन को लेके। लेकिन शिव भी हेल्पलेस रहती है, आखिर में वो कर ही क्या सकती थी। शिव तुरंत ग्राउंड फ्लोर की तरफ़ गई, क्योंकि वो सोची कि अगर और कुछ नहीं हो सकता है तो एक साठ साल का जो पेंटर है, जिसका नाम बर्मन है, उससे वो कुछ मदद ले सकेगी। क्योंकि बर्मन का लाइफ लॉन्ग ड्रीम एक ही था कि वो एक मास्टरपीस पेंटिंग बनाए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसका जो सपना था, सपना ही रह गया था। शिव क्या करती है? बर्मन से अपने फ्रेंड की कंडीशन बताती है कि वो खाने से मना कर दे रही है कंटिन्यूसली बाहर देख रही है और कह रही है कि वो सरवाइव नहीं करेगी। जैसे ही लास्ट लीफ गिरेगा वो मर जाएगी। जब ये बातें बर्मन सुनता है तो वो कहता है कि वो लड़की बेवकूफ़ है क्या? ऐसी बातें वो क्यों कर रही है? लेकिन कुल मिला के बर्मन यहाँ पे एग्री कर लेता है कि वो लास्ट लीफ वाला एक पेंटिंग जॉन्सी के लिए बनाएगा, जिसके माध्यम से जॉन्सी रिकवर कर जाएगी। क्या होता है कि अगले सुबह जॉन्सी उठती है तो बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हो जाती है, क्योंकि वो देखती है कि जो उस क्रीपर का लास्ट लीफ है, वो अभी तक वैसे का वैसा ही है। और सरप्राइज़ होने का कारण ये होता है कि रात में बहुत ज़्यादा, बहुत तेज तूफ़ान चल रहा होता है और उस तूफ़ान में भी वो एक सिंगल पत्ता क्रीपर से टूट के नीचे नहीं गिरता है, वो वैसे का वैसे ही रहता है। और शाम को भी फिर जब तूफ़ान आता है तो उस तूफ़ान में भी ये जो इंसिडेंट रहता है ना, जॉन्सी की आँखें खोल देता है। वो अपनी दोस्त शिव से अपने इस हरकत के लिए माफ़ी मांगती है कि वो बहुत ज़्यादा इररिस्पॉन्सिबल अपने आप को लेके हो गई थी और डिप्रेस्ड हो गई थी। जॉन्सी रियलाइज़ करती है कि मौत के बारे में सोचना एक बहुत बड़ा पाप है और उसके बाद उसने अपने बालों को कॉम किया, सूप पिया और उसके मन में जीने की इच्छा जागृत हुई। डॉक्टर फिर आता है और इस समय शिव से कहता है कि जॉन्सी का तबीयत सही हो रहा है, उसके तबीयत में सुधार हो रहा है। और डॉक्टर ये भी कहता है कि अब जॉन्सी बहुत जल्दी रिकवर कर लेगी क्योंकि इसके मन के अंदर जीने की इच्छा पुनः जागृत हो चुकी है। इसके बाद शिव बर्मन को देखने जाती है क्योंकि बर्मन भी दो दिन से बहुत ज़्यादा बीमार था। लेकिन जब वो नीचे पहुँचती है बर्मन के रूम में तो देखती है कि बर्मन निमोनिया के कारण मर चुका है और उसका कपड़ा जो रहता है ठंडा रहता है और भीगा हुआ रहता है। ये बात शिव जाके जॉन्सी को बताती है और उसके बाद उससे कहती है कि जो तुम लास्ट लीफ उस क्रीपर पे लटका हुआ देख रही हो ना, ये रिवील करता है कि बर्मन जिस मास्टरपीस को बनाने का सपना देख रहा था, वो मास्टरपीस तुम्हारे सामने है। भले ही बर्मन उस समय वहाँ पे मौजूद नहीं रहता है, लेकिन उसका मास्टरपीस वहाँ पे रेडी रहता है। इस कहानी से एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है कि आखिर में उस पेंटिंग को मास्टरपीस क्यों कहा गया है। उस पेंटिंग को मास्टरपीस इसलिए कहा गया है क्योंकि वो पेंटिंग एक इंसान की ज़िंदगी बचाई। उस पेंटिंग की वजह से जॉन्सी के अंदर जीने की लालसा जागृत हुई। उससे पहले जॉन्सी एकदम डिप्रेस्ड थी। उसका मानना यह था कि जैसे ही लास्ट लीफ गिरेगा इस तूफ़ान में, उस समय मेरी मृत्यु तय है। तो इस कारणवश बर्मन की ये पेंटिंग मास्टरपीस के रूप में उभर के सबके सामने आती है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.